बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का ASTRO TAK में मैं हूँ पृतिका मज़मदार आज मैं एक ऐसे टॉपिक को लेके बात आज करने वाली हूँ जिस बात को सुनना बहुत जादा जरूरी है और मुझे लगते हैं कि हर घर में इस चीजों को करेक्ट्ली करना बहुत जादा जरूरी है क्या हम लोग क्या करते हैं खाना बनाने के बाद तावा जो है उसको तावा को धो के हम उल्टा रख देते हैं किच्चन में जो कि बहुत ही जादा अशूफ होता है उल्टा तावा रखने की मतलब ये होता है कि इस घर में खाना नहीं बनता है या फिन नहीं बनेगा इनके घर में कोई भी मालक्ष्मी क्योंकि खाना बनते है इनमें भी ये जो मानोपुना की खाने हमारे एक एक अन में मानोपुना की पास होती है तो जिस घर में तावा को उल्टा रखा जाता है तो इसका ऐसे सिंबल होता है कि इस घर में अन्नोपुना की बास नहीं है मतलब मालक्षमी का बास नहीं है तो आप देखिएगा ऐसे घर में तावा उल्टा रखने से क्या होता है इन घर में सुक समरिथी में कमी आती है हमीशा आप देखिएगा ऐसे घर में घरी भी चाई रहती है ऐसे घर में घरी भी पीचाई नीच छोड़ते है और कई बार आप देखेंगे एक तावा इस्तमाल करते करते क्या होता है तावा की चाड़ो तरफ ना गिस जाती है, उबर खाबर हो जाती है, तो ऐसे तावा, अगर उबर खाबर तावा आपका हो चुके है, तो आपको उस तावा को इस्तमाल नहीं करना चाहिए. अब तो ऐसे तावा क्या करेंगे, ऐसी इस तहा कि अगर आपके घर में तावा है, तो आप कोई भी शनिबार के दिन, या फिर अमवश के दिन, जिस दिन अमवश है, ऐसे दिन, आपको इस सुनसान चगे में एक कपड़े के साथ, कपड़े के लपेट के इसे सुनसान चगे म आपकी घर में आपकी किच्चन में नया तावा लाने से सुख की सोभाग की बरत्री होती है अब नया तावा लाने से उस तावा को धो के जब पहली बार आप रोटी बनाएंगे तो दूद की छिरकाब आप कर दीचेगा तावे की ओपर आप देखिएगा बरकत आपके घर में से कभी नहीं जाएगा और हर रोज आप जब तावा का इस्तमाल करेंगे धुला हुआ तावा उसके उपर जड़ा सा दो तीन बूंद दूद डाल दीचेगा और उसके बाद ही उस तावे की ओपर रोटी बनाएगा पहला रोटी कभी भी घर की कोई मेंबर्स को नहीं देना पहला रोटी आप पक्षियों के लिए रखिए हमारे सनातन धर में बोला जाता है कि गाई को खिलाया जाता है पहला रोटी तो घर में बरकत आती है चलिए आपके घर के आसपस अगर गाई नहीं है तो आप पंचियों को दे दिए पहला रोटी अब थोड़ा हटा के रखिए और घर के आसपास कववा है पंची है चुडिया है ऐसे जगे पे आप छोटे छोटे टुकड़ा करके डाल के आई है रोज ऐसे करके देखिएगा और जब भी तावा घरम हो रोटी बनाने के पाद जबी तावा गर्म हो गर्म तावा कभी गर्म तावा के उपर पानी नहीं डालना क्योंकिंकि जबी हम गर्म तावा के उपर पानी डालने में खर में क्लेश-कले लड़ाई छगड़ा इस तहाankiए चीज़े होती हैं, तो हमेशा इस तिसका थ्यान रखेगा, तावे के ओपर गरम पानी नहीं रखना, और जहाँ पानी है उस जगे पे गरम तावा को नहीं रखना, खाना बनाने के बाद, रोटी बनाने के बाद तावा सुखा जगे पे रखना, और उसको ठंड होने के बाद बिल्कु जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही उसका धो सकते हैं आप गरम तावा को पानी में डालके ठंडा करके कभी मत धुएगा ये भी बहुत ज़ादा बास्तु आपके घर में आपके कीचिन में बास्तु दो शुद्पन करते हैं ये सुनने में बहुत छोटी जाता है अधोने के लिए इस घर में बहुत ज़ादा लड़ाई जगड़ा क्लेश कहे होते हैं एक दुसरे के साथ एक मेंबर के साथ दुसरे मेंबर के घर के बनते नहीं हैं हमेशा सुबे से रात तक किसी ना किसी बात बे लड़ाई होते रहते हैं तो बात तो ये हम लोगों कि कहां आगर हम मान के चले, ऐसे बातों को मान के चले, तो बहुत ही जादा सुख सम्रीदी तो आएगा ही आएगा, इसके लावा भी आपकी घर में शांती रहेगा, सोभागर रहेगा, आपकी घर में अन्नोपुना की बास रहेगा, अभी के लिए मैं चलती हो, फिर झाल झाल झाल